Hello, good evening to all of you. Make it easy online teaching platform में बच्चों आप सभी का स्वागत है। और आज बच्चों हमने जो जो सीरीज चलेगी कुछ दिन, तीन चार दिन या चार पाँच जो भी चलेगी इस हफ्ते, इस वीक हम मान के चलें, इस हफ्ते हम पढ़ने वाले हैं बच्चों engineering drawing. क्योंकि हमने देखा है अभी डीआरडीओ का पेपर हुआ था बच्चों, तो उसमें आ, अभी जो ड्राइंग के क्वेश्चन जो अगर पूछे गए तो एवरेज अगर मान के चलो मैं हर पेपर में बच्चों अगर 80 में से मैं बोलूं तो कम से कम पाँच छः या छः क्वेश्चन या फिर सात क्वेश्चन, कभी किसी, किसी पेपर में बच्चों ज़्यादा क्वेश्चन भी पूछे गए थे। काफ़ी engineering drawing के क्वेश्चन पूछे गए थे और बहुत ज़्यादा बेसिक क्वेश्चन पूछे गए थे बच्चों, बहुत बेसिक क्वेश्चन drawing instruments से पेपर पूछे गए थे बच्चों, पेपर साइज से क्वेश्चन पूछे गए थे। इसके अलावा बच्चों आपका जो साइज होता है ड्राइंग शीट, उससे क्वेश्चन पूछे गए थे। तो आज इस सेशन में बच्चों हम यही कवर करने वाले हैं। सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ है बच्चों की ड्राइंग जो है, ड्राइंग जो सब्जेक्ट है या फिर ड्राइंग क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बच्चों आप आईटीआई में स्किल्ड वर्क जो भी आप करते हो, कोई भी चीज़ आप पार्ट बनाते हो, चाहे वो असेंबली हो, चाहे मशीनों में बना रहे हो बच्चों, चाहे फिटिंग में बना रहे हो, चाहे वेल्डिंग का कोई ज्वाइंट बना रहे हो, उसमें बच्चों वेल्डिंग का उसमें जो है आपका ड्राइंग का बहुत बड़ा जो है आपका एक मैं कह सकता हूँ कि एक अहम रोल है। क्योंकि एक जो स्किल्ड ऑपरेटर होता है, स्किल्ड जो ऑपरेटर होता है, मैन्युफैक्चरर होता है, या मैं कहूँ कि स्किल्ड वर्कर जो होता है, उसके सामने जो है बच्चों ड्राइंग होती है हमेशा, उसके पास हमेशा ड्राइंग होती है, स्टैंडर्ड ड्राइंग जो है उसके सामने होगी और उस ड्राइंग को देखकर उसको क्या करना पड़ता है, काम करना पड़ता है। तो ड्राइंग को बच्चों वही देख सकता है, वही पढ़ सकता है जिसको ड्राइंग का अच्छे से नॉलेज हो। और ड्राइंग को पढ़ के ही बच्चों आपका अपने फिटिंग या मैं कहूँ वेल्डिंग ज्वाइंट या फिर आपको कोई ऑपरेशन वहां पर करना होता है। Good evening to all of you, सभी को बच्चों गुड इवनिंग, सभी को गुड इवनिंग, सभी को गुड इवनिंग बच्चों। वेल्डर का पीडीएफ चाहिए बच्चों, पीडीएफ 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 के पीछे पढ़ते हो, कम से कम पढ़ तो लिया करो। पीडीएफ आप सबको मिल जाएगी बच्चों, पीडीएफ कहाँ जा रही है? पीडीएफ नोट्स बनाना थोड़ा सा बच्चों शुरू कीजिए, शेयर कर दीजिए बच्चों, शेयर जरूर कर दीजिए, मैं शेयर कर दे रहा हूँ ग्रुप में भी। अगर आपने देखा होगा बच्चों इस समय जो इस वाले डीआरडीओ सेप्टेम्बर का जो पेपर हुआ है, इसमें बहुत ज़्यादा जो है आपका क्वेश्चन पूछे गए थे, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए थे। बहुत बेसिक क्वेश्चन थे, ऐसे नहीं कि बहुत ज़्यादा उटपटांग क्वेश्चन अगर पूछे गए हों, ऐसा भी नहीं था, बहुत बेसिक क्वेश्चन जो है वो पूछे गए थे।
ओके बच्चों, ठीक है, करते हैं, ठीक है बच्चों, शुरू करते हैं, शुरू करते हैं। तो आज का जो बच्चों हमारा टॉपिक है वो है हमारा drawing instruments. हम पढ़ने वाले हैं आज, क्या पढ़ने वाले हैं? Drawing instruments. मतलब ड्राइंग जब हम, ड्राइंग जब हम किसी चीज़ की बनाते हैं तो उस दौरान कौन-कौन से इंस्ट्रूमेंट का हम यूज करते हैं बच्चों। तो इससे काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, काफ़ी question drawing instruments, drawing instruments. और drawing instruments की जब भी बात आती है तो सबसे पहले एक चीज आती है बच्चों, कौन सा आपका? ड्राइंग बोर्ड। सबसे पहले एक चीज आती है ड्राइंग बोर्ड, ड्राइंग बोर्ड। अब ये ड्राइंग बोर्ड होता कैसे है, क्या होता है बच्चों, ये अभी ड्राइंग बोर्ड क्या होता है, कैसा दिखता है, इससे काफी क्वेश्चन जो है बच्चों पूछे जाते हैं, काफी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसका जो साइज क्या होता है, अकॉर्डिंग टू बीआईएस इसके अलग-अलग साइज में ये उपलब्ध होते हैं, वो क्या होती है, और यही सब चीजें जो है एग्जाम में पूछी जाती है। तो ये सामने जो स्क्रीन पे आपको दिख रहा है बच्चों, ये क्या है आपका, ये ड्राइंग बोर्ड है। ये क्या है आपका, ड्राइंग बोर्ड है। ये ड्राइंग बोर्ड जो होता है बच्चों, ये बना होता है सॉफ्ट वुड का। किस चीज का बना होता है आपका? सॉफ्ट वुड का बना होता है। कभी-कभी क्वेश्चन बना आता है बच्चों कि ड्राइंग बोर्ड में जो मटेरियल, जो लकड़ी जो यूज होती है बच्चों, वो कौन सी होती है। तो हमेशा आप ध्यान देना बच्चों, वो बनी होती है आपकी सॉफ्ट वुड, और ये सीजन्ड वुड होती है। सीजनिंग करने के बाद, सीजनिंग करने के बाद जो लकड़ी, सीजनिंग करने के बाद जो है वो लकड़ी जो हमें मिलती है उसको हम क्या कहते हैं, सीजन्ड वुड। और सीजन्ड, सीजनिंग ऑफ वुड या फिर सीजन वुड से आप क्या समझते हो बच्चों, लकड़ी से मॉइस्चर को कंप्लीटली रिमूव करना। लकड़ी से जब आप पेड़ काटते हो बच्चों, पेड़ कटिंग होता है, उसके बाद आप उसको सुखाते हो। सीजनिंग जो है नेचुरल भी हो सकती है, आर्टिफिशियल भी हो सकती है। तो सीजनिंग का मेन जो उद्देश्य होता है, मेन जो एम होता है, वो क्या होता है कि लकड़ी के अंदर से जो है मॉइस्चर जो है वो कंप्लीटली रिमूव कर दी जाए, तो उसको कहते हैं बच्चों सीजन्ड वुड। क्या कहते हैं उसको? सीजन्ड वुड। तो हमेशा आप ध्यान रखेंगे कि आपका drawing instrument, ड्राइंग जो बोर्ड होता है वो किस चीज का बना होता है, वो बना होता है बच्चों आपका सॉफ्ट वुड। और आपको पता भी होना चाहिए बच्चों कि सॉफ्ट वुड आपकी कौन कौन सी होती है। केल वुड, इस तरीके की जो लकड़ी होती है, आप केल बोलो, ओक बोलो या पाइन बोलो, केल, ओक या फिर पाइन वुड।
ये कौन सी होती है बच्चों, एटसेट्रा, ये जो होती है आपकी कौन सी होती है, सॉफ्ट वुड। तो एक क्वेश्चन तो आपका यहाँ से बनता है कि ड्राइंग बोर्ड जो होता है वो किस चीज का बना होता है, तो हमेशा ध्यान रखना बच्चों वो बना होता है सॉफ्ट वुड का, जो सीजनिंग करने के बाद जो लकड़ी हमें प्राप्त होती है। उसके अलावा सॉफ्ट वुड कौन कौन सी होती है बच्चों, केल, ओक, पाइन वुड, या लिख वो दे सकता है बच्चों, वहां पर ऑप्शन दे सकता है, तीन ऑप्शन जो है वो आपको दे सकता है कि हार्ड वुड के ऑप्शन दे सकता है और एक सॉफ्ट वुड का। तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि कौन कौन से जो है बच्चों इसमें सॉफ्ट वुड होती है। अच्छा अच्छा, अब देखेंगे बच्चों, आपने देख रहे होंगे बच्चों ये जो बनता है किस चीज का, ड्राइंग बोर्ड जो बनता बना देखते हैं ये किस चीज का बना होता है बच्चों आपका, ये अलग अलग आपने देखा होगा ये सॉफ्ट वुड की स्ट्रिप्स होती है जिनको कंबाइन किया जाता है बैटन के माध्यम से। ये चीज है बच्चों, ये क्या है आपकी लकड़ी की छोटी छोटी बच्चों क्या है आपकी स्ट्रिप्स है, और इन स्ट्रिप्स को कंबाइन किया गया है किसके तरफ, किसकी हेल्प से, बैटन की हेल्प से। ये बैटन्स लगा बच्चों, यहाँ पर हम स्क्रू लगाते हैं, स्क्रू लगा के इसको क्या कर देते हैं, इसको जोड़ देते हैं सारी की सारी स्ट्रिप्स को आपस में। और इसकी जो ऊपर ये वाली जो सरफेस है जो आपको दिख रही है सामने, ये बॉटम सरफेस है बच्चों। इसके जो अपोजिट साइड में सरफेस होगी वो कौन सी होती है, वो बिल्कुल प्लेन होती है, बहुत स्मूथ सरफेस होती है, बिल्कुल प्लेन सरफेस होती है। तो उस सरफेस का जो यूज करते हैं हम वो ड्राइंग के काम, इसके ऊपर जो है हमारी सीट जो है वो रखी जाती है। क्लियर हो गया। अच्छा, साइड में आपको दिख रहा होगा बच्चों, ये उसको हम वर्किंग एज कहते हैं। साइड की जो एज होती है ये उसको कहते हैं वर्किंग एज। और इसमें देख रहे होंगे बच्चों आपका थोड़ा स्लॉट सा निकला हुआ है, स्लॉट सा निकला हुआ है, इसको बोलते हैं बच्चों इबोनी। क्या बोलते हैं, इबोनी। और ये कहां पर यूज होता है बच्चों, ये होता है आपका यूज जब हम इसमें हम क्या, क्या करते हैं, टी स्क्वायर को फिट करते हैं। तो कभी-कभी क्वेश्चन पूछा भी जाता है कि टी स्क्वायर को कहां पर फिट किया जाता है बच्चों, वर्किंग एज में इबोनी की सहायता से। इबोनी पर जो हम क्या करते हैं, अपने टी स्क्वायर को फिट करते हैं और इसी के, इसी पर बच्चों आपका जो टी स्क्वायर है वो मूव करता है, ऊपर नीचे जो है वो मूव करता है। इतनी बात मेरी क्लियर होगी बच्चों। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो ड्राइंग में आती है बच्चों वो आती है, क्या पूछता है, वो पूछता है ड्राइंग बोर्ड के डेजिग्नेशन और उसकी जो है डायमेंशंस अलग-अलग पूछता है। तो बच्चों ड्राइंग बोर्ड की जो डायमेंशन होती है according to, according to Bureau of Indian Standard B I S S, दो कोड से बच्चों इसको डिनोट किया गया है। एक है आपका, एक कोड जो है वो है आपका I S fourteen four four चौदह सौ चौवालीस और 1989।
इसके अकॉर्डिंग इसके अकॉर्डिंग जो बच्चों आपका जो ड्राइंग बोर्ड जो डिनोट किया जाता है वो डी से प्रदर्शित किया जाता है, कैपिटल डी से प्रदर्शित किया जाता है। कभी कभी आपने देखा होगा बच्चों ड्राइंग बोर्ड को कुछ बुक्स में डी से प्रदर्शित किया जाता है और कुछ बुक में आपने देखा होगा बच्चों, अगर आपने अच्छे से पढ़ा होगा, ड्राइंग की बहुत सारी बुक्स पढ़ी होगी, तो कुछ बुक्स में बी से, बी फॉर बॉय, बी से भी प्रदर्शित किया जाता है। प्रदर्शित किससे? I S चौदह सौ चौवालीस nineteen eighty nine, fourteen four four, fourteen four four dot nineteen eighty nine से मैं बच्चों डी से प्रदर्शित किया जाता है। और दूसरा S P forty six, S P forty six nineteen eighty eight की अगर मैं बात करूं, नाइनटीन एटी एट की अगर मैं बात करूं, इसमें बच्चों किससे डिनोट किया जाता है? बी से प्रदर्शित किया जाता है, बी से प्रदर्शित किया जाता है। तो आपको बिल्कुल भी कंफ्यूजन नहीं होता है। दोनों को मैं आपको बता देता हूं, दोनों में एक बहुत छोटा सा अंतर है, दोनों के डेजिग्नेशन में बहुत छोटा सा अंतर है। और अंतर भी कहां पर आता है बच्चों? अंतर भी आता है आपका बी थ्री या फिर मैं बोलूं आपका डी थ्री में। तो हमेशा आप ध्यान रखना, I S one four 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 nineteen eighty nine में डी से प्रदर्शित किया जाता है और एस पी फोर सिक्स nineteen eighty nine में बी से प्रदर्शित किया जाता है। इतना आप ध्यान रखना, कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। कहीं पर D zero, D one, D two, D three, D four आपको मिलेगा, किसी बुक में आपको B zero, B one, B two, B three, B four भी मिल सकता है। ये मैंने इसलिए बताया बच्चों, बहुत सारे बच्चे जो है कंफ्यूज हो जाते हैं, कुछ बुक्स में सर डी होता है, कुछ बुक्स में बी होता है, दोनों ही बच्चों सही है, दोनों जो है अलग-अलग कोड डेजिग्नेशन के हिसाब से अलग-अलग है। बात मेरी क्लियर होगी होगी बच्चों, ठीक। इसके बाद जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बनता है वो किससे बनता है आपका डेजिग्नेशंस और उसकी डायमेंशन। अब बच्चों board dimension, drawing board designation and dimension, drawing board designation and dimension, ठीक। तो अगर मैं बोलूं according to, according to I S कितना 1444 था बच्चों 1989, तो ड्राइंग बोर्ड कैसे प्रदर्शित किए जाते थे बच्चों? डी से प्रदर्शित किया जाते हैं। कैसे प्रदर्शित किए जाते हैं? D zero, D one, D two, D three, ठीक। इसके अलावा बच्चों आपका डी फोर, ये क्या हो गया बच्चों आपके? ये हो गया आपके डेजिग्नेशन। क्या हो गए? डेजिग्नेशन पहले। इसके बाद दूसरे में हम क्या लिखेंगे इसकी, किस पेपर के साथ यूज होगा, टू बी यूज्ड विद, किस पेपर के साथ यूज होगा बच्चों? सीट साइज ए जीरो है, ए वन है, ए टू है, ए थ्री है, ए फोर है, किसके साथ यूज होगा? To be used with sheet size. Obviously बात है डी जीरो है तो ये होगा यहाँ पर ए जीरो साइज यूज होगा, डी वन में बच्चों ए वन होगा, डी टू में ए टू पेपर यूज होगा, डी थ्री में ए थ्री होगा और डी फोर में ए फोर साइज। कभी कभी क्वेश्चन पूछा जाता है D four, D four drawing board पर कौन सी सीट का, कौन सी सीट जो है वो यूज की जाएगी, तो कौन सी सीट यूज की जाती है बच्चों? ए फोर सीट यूज की जाती है। इतनी बात मेरी क्लियर होगी? इतनी बात मेरी क्लियर होगी बच्चों? वेल्डर ट्रेड मेरा, वेल्डर एमसीक्यू सीरीज लाइन सर जी, बच्चों वेल्डर एमसीक्यू सीरीज बहुत हमने कराई है, पहले उसको पढ़ लीजिए, उसके बाद जैसे ही पेपर आएगा बच्चों, जैसे ही कोई नया पेपर आता है उस दौरान भी करेंगे हम, बीच बीच में भी कराते रहेंगे, ठीक। क्या चीज बच्चों, वेल्डिंग ड्राइंग, engineering drawing भी बहुत इंपॉर्टेंट है आपका। अभी कुछ बच्चे चिल्ला रहे थे कि सर engineering drawing बहुत पूछा गया था, बहुत पूछा गया था, बहुत पूछा गया था, तो कम से कम बच्चों बेसिक क्वेश्चन जो है थोड़ा सा पहले अपने तैयार कीजिए। वेल्डर ट्रेड है मेरा सर, कमेंट्स पढ़ लो। तो वेल्डिंग ट्रेड से बच्चों क्या पूछना चाह रहे हो? जयदीप सिंह कह रहे हैं सर वेल्डर ट्रेड है मेरा। हाँ जी बताइए, वेल्डर ट्रेड है मेरा। बच्चों engineering drawing जो है वो कॉमन है सबके लिए, कॉमन है सबके लिए, और हर एक एग्जाम में चाहे बच्चों फिटर हो, चाहे वेल्डर हो, चाहे आपका मशीनिस्ट हो, चाहे आपका टर्नर हो, कोई भी एग्जाम हो बच्चों उसमें जो है आपके engineering drawing के क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं। और अभी आपने DRDO CEPTM का पेपर दिया होगा बच्चों, उससे आपको पता लग गया होगा कि कितने क्वेश्चन जो है पूछे गए थे। इतनी बात मेरी क्लियर होगी बच्चों? To be used with sheet size. और लास्ट में हम देखते थे बच्चों आपका अपना साइज या फिर डायमेंशन साइज।
तो डी जीरो का जो साइज होता है बच्चों, डी जीरो का जो साइज होता है वो कितना होता है आपका, डी जीरो का होता है बच्चों पंद्रह सौ थाउजेंड इंटू पंद्रह सौ thousand into twenty five. All dimension are in M M, सभी पंद्रह सौ इंटू थाउजेंड इंटू ट्वेंटी फाइव। दूसरा जो हो जाएगा बच्चों वो क्या होगा आपका, देखो ये बीच वाला है जो ना वो यहीं पर ले आओ, ठीक, याद करने की जरूरत नहीं है। इसके बाद 700 hundred into twenty five M M. D two, ये कौन सा हो गया बच्चों, डी वन। डी टू जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा बच्चों, वो हो जाएगा आपका, देखो ये बीच वाला यहां पर ले आओ, 700 इंटू 500। देखो पहले जो थिकनेस है बच्चों आपके बोर्ड की वो कितनी है आपकी 25 25। अब जो बच्चों यहाँ पर आपकी रिड्यूस हो जाएगी, ये कितनी हो जाएगी आपकी 15, ये कितनी हो जाएगी आपकी 15। ये किसका था बच्चों, ये डी टू। अब डी थ्री का साइज क्या होगा बच्चों, डी थ्री का साइज होगा आपका 500, ये 500 यहां ले आओ, 350 इंटू फिफ्टीन। क्लियर हो गया बच्चों। अब डी ये किसका था आपका, ये डी थ्री का साइज है। और डी फोर का साइज कितना हो जाएगा बच्चों आपका, डी साइज का कितना हो जाएगा आपका, डी साइज का हो जाएगा आपका टू फिफ्टीन एम एम। तो ऊपर हो गया, ये लिख देता हूं मैं, सारे डायमेंशन ये बच्चों, ठीक। और साइज कैसे है बच्चों आपका, साइज जो है वो कैसे है, L W into T. Size कैसे है, ये कैसे है, length into width to thickness, length into width into thickness. तो ए जीरो की क्या है, पंद्रह सौ into thousand into twenty five. उसके बाद है बच्चों आपकी ए वन डी वन की जो है वो क्या है आपकी thousand into seven hundred into twenty five. उसके बाद है बच्चों seven hundred into five hundred into fifteen. उसके बाद है बच्चों आपका five hundred into three fifty into fifteen. और लास्ट में डी फोर का साइज है बच्चों आपका कौन कितना, लास्ट का साइज का बच्चों आपका three fifty into twenty five, दो टू फिफ्टी इंटू फिफ्टीन। इसमें किसी को डाउट बच्चों, इसमें किसी को कोई डाउट? अब अब बच्चों अगर अगर ये अकॉर्डिंग टू I S कितना था चौदह सौ चौवालीस नाइनटीन एटी नाइन अकॉर्डिंग, इसके अकॉर्डिंग था। अगर मैं इसको S P forty six S P forty six nineteen eighty eight के अकॉर्डिंग क्या चेंज है, क्या चेंज है, जो सिंबल आ जाएंगे वो क्या हो जाएंगे, B zero B one.
B one, उसके बाद बी टू, उसके बाद बी थ्री, उसके बाद बी फोर। सारे सारे जो साइज है बच्चों वो सेम होंगे, केवल जो चेंज होगा, सारे चेंज, केवल जो चेंज होगा, चेंज कहां पर होगा, चेंज होगा किस कहां पर बच्चों, डी थ्री में। चेंज जो होगा वो कहां पर होगा, डी थ्री में। इसके अकॉर्डिंग डी थ्री का जो साइज होता है वो क्या होता है आपका 500 hundred into three hundred into fifteen M M. ये चेंज है बस। यहां पर D zero, D one, D two, D three, D four लिखा हुआ है, और अगर हम इसके अकॉर्डिंग देखें तो वहां पर क्या हो जाएगा, B zero, B one, B two, B three, B four. तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। इतनी बात क्लियर होगी, क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं बच्चों, आगे हम बढ़ते हैं, आगे हम बढ़ते हैं और दूसरा इंस्ट्रूमेंट हम डिस्कस करते हैं टी स्क्वायर। क्या बढ़ते हैं बच्चों, टी स्क्वायर। टी स्क्वायर कैसा होता है टी स्क्वायर दिखने में, हम देखते हैं टी स्क्वायर कैसा होता है बच्चों। टी स्क्वायर जो होता है ये इस तरीके का आपका जो इंस्ट्रूमेंट होता है ड्राइंग में जो यूज होता है बच्चों, आजकल बहुत ज्यादा यूज नहीं करते क्योंकि मिनी ड्राफ्टर ने जो है सब कुछ जो है वो आ, सबका जो है आजकल मिनी ड्राफ्टर आ गए हैं। तो मिनी ड्राफ्टर जो है बच्चों all in one, set square भी उसी में है, टी स्क्वायर भी उसी में, स्केल भी उसी में है, प्रोटेक्टर भी उसी में है। तो आजकल ये जो चीजें हैं ज्यादा यूज नहीं की जाती है। तो टी स्क्वायर की अगर मैं बात करूं बच्चों तो किस काम आता है, यूज्ड फॉर, किस काम आता है, used for drawing horizontal and parallel line. कैसे बच्चों, आपको ये दिख रहा होगा, आपको ये टी स्क्वायर दिख रहा होगा बच्चों, ये वाली जो एज है, ये वाला जो एक ये तो बच्चों इसको स्टॉक कहते हैं, इसको हेड भी कहते हैं, इसको स्टॉक, इसके जो हेड भी कहते हैं, हेड भी कहते हैं। और ये वाला जो आपको लंबा स्केल सा दिख रहा है इसको हम ब्लेड कहते हैं। ये इससे कनेक्ट होता है किसके साथ, स्टॉक के साथ। और आपका जो ब्लेड और स्टॉक के बीच का जो एंगल होता है ए, वो कितना होता है आपका 90 डिग्री पे होता है। 90 डिग्री पे जो है आपका स्टॉक ब्लेड के साथ फिक्स किया जाता है। अच्छा, ये वाली जो एज होती है बच्चों, ये वर्किंग एज कहते हैं इसको। ऊपर वाली जो एज होती है इसकी दिख रही होगी, ये बिल्कुल सीधी होती है, और नीचे वाली थोड़ी सी क्या होती है आपकी, टेपर होती है। तो ऊपर वाली जो एज होती है बच्चों, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको वर्किंग एज कहते हैं। और ये वाला जो स्टॉक है, अगर आप देखोगे बच्चों, ये वाला जो स्टॉक होता है, ये जो किसमें होता है आपका, इबोनी में। इबोनी में ऊपर नीचे जो है वो फिक्स होके ऊपर नीचे जो हम इसको स्लाइड कर सकते हैं, किसको, स्टॉक वाले पार्ट को। इतनी बात मेरी क्लियर होगी। अच्छा, और क्या क्या काम हम इससे कर सकते हैं बच्चों, टी स्क्वायर से। टी स्क्वायर की सहायता से हम क्या क्या कर सकते हैं बच्चों, हम कर सकते हैं।
Can make different angle angle using set square. Set square का यूज करके हम अलग अलग एंगल इस पे खींच सकते हैं। इसके ऊपर सेट स्क्वायर रख के हम अलग अलग जो है एंगल ड्रॉ कर सकते हैं, जैसे आपका 30 डिग्री, 45 डिग्री, इसके अलावा बच्चों आपका 60 डिग्री, इसके अलावा अगर बात करूं तो आपका 90 डिग्री, ठीक। ये सारे एंगल जो है हम ड्रॉ कर सकते हैं सेट स्क्वायर के सहायता से। इतनी बात मेरी क्लियर होगी बच्चों। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो हम, इसके अलावा बच्चों मैं बात करूं तो can draw perpendicular line, perpendicular line भी जो है वो भी हम क्या कर सकते हैं, ड्रॉ कर सकते हैं। क्लियर हो गया। डिफरेंट एंगल में ये कर सकते हैं। इसके अलावा आपका लाइन जो है ड्रॉ कर सकते हैं 30 डिग्री, 40 डिग्री, 60 डिग्री, 90 डिग्री। ये भी लिख सकता हूं मैं, line at an angle can be drawn. किसी एंगल पे अगर लाइन खींचनी है, 30 डिग्री पे अगर लाइन खींचनी है बच्चों, तो वो भी इससे पॉसिबल है टी स्क्वायर से। ये सारी चीजें जो हम टी स्क्वायर कर सकते हैं। क्लियर हो गया। इसके अलावा अगर मैं बात करूं किसके डेजिग्नेशन की अगर मैं बात करूं तो इसमें भी अलग अलग साइज में ये उपलब्ध होते हैं। ये अलग अलग साइज में उपलब्ध होते हैं कि आपके टी स्क्वायर में। तो इसमें किस कैसे मिलते हैं बच्चों, ये आपको मिलते हैं T zero, T one, T two, T three designation, और इसमें क्या होती है आपकी लेंथ। और लेंथ हमेशा किसकी होगी बच्चों, लेंथ किसकी होगी हमेशा, ब्लेड की। लेंथ किसकी होगी आपकी, ब्लेड की। लेंथ किसकी आपकी, ब्लेड की। डेजिग्नेशन इसमें कैसे होती है आपकी, T zero, T one, T two, T three, T zero, T one, T two, T three. ये होगा पंद्रह सौ एम एम, ये होगा बच्चों हजार एम एम, ये होता है आपका टी टू जो होता है वो आपका सात सौ एम एम, और टी थ्री होता है आपका फाइव हंड्रेड। ये होगी लेंथ, और लेंथ किसकी होगी आपकी, ब्लेड की। तो ये चीज भी आप ध्यान रखेंगे बच्चों, ये आपसे पूछा जा सकता है। Length, length of blade, length किसकी है, वेलिंगनेट। तो टी जीरो टी स्क्वायर की जो लेंथ होती है वो कितनी होती है आपकी, पंद्रह सौ।
टी वन जो आपका टी स्क्वायर होता है उसकी लेंथ जो होती है बच्चों कितनी होती है आपकी थाउजेंड एम एम। टी टू जो आपका टी स्क्वायर होता है उसकी जो लेंथ होती है वो कितनी होती है आपकी सेवन हंड्रेड एम एम। ये कितनी होती है आपकी सेवन हंड्रेड एम एम और टी थ्री की आपकी फाइव हंड्रेड एम एम। तो इस तरीके से छोटे छोटे क्वेश्चन जो आपसे पूछे जाते हैं बच्चों। आगे बढ़ते हैं बच्चों हम, एक आता है आपका सेट स्क्वायर, ठीक, इसको ज़्यादा बताने की जरूरत नहीं है, सबको पता है बच्चों। सेट स्क्वायर क्यों बोलते हैं बच्चों, क्योंकि ये क्या होते हैं, सेट में उपलब्ध रहते हैं। किसमें रहते हैं, available in set, available set of two, ठीक। एक जो एज होगी आपकी वो 90 डिग्री पे होगी, इस तरीके से होता है बच्चों। ये एक जो होता है आपका ये किस पे होगा आपका, ये 90 डिग्री, ठीक, ये आपका 45 डिग्री, ये आपका 45 डिग्री। एक दूसरा होगा आपका कैसे होगा, एक तो आपका 90 डिग्री पे ही होगा, ये कितना होगा आपका 60 डिग्री, ये होगा आपका 90 डिग्री, ये होगा आपका 30 डिग्री। ये सेट स्क्वायर होते हैं। क्या है आपके सेट स्क्वायर। और सेट स्क्वायर के माध्यम से बच्चों हम सेट स्क्वायर के माध्यम से हम अलग अलग जो कोण है, अलग अलग डिग्री पे जो कोण है, सारे कोण जो है हम वो खींच सकते हैं। किसके माध्यम से, सेट स्क्वायर के माध्यम से। अच्छा, सेट स्क्वायर अगर की मैं अगर बात करूं बच्चों, ये देखो तीस और साठ डिग्री, ये 45 45 डिग्री। अगर मैं बात करूं बच्चों किस चीज का बना होता है तो हमेशा ध्यान देना, और कभी-कभी पूछा जाता है तो एक्राइलिक सीट, एक्राइलिक प्लास्टिक सीट लिखता हूं, एक्राइलिक प्लास्टिक सीट और, और सेलुलोइड। कभी-कभी क्वेश्चन पूछा जाता है बच्चों, पता होना चाहिए आपको, celluloid made of acrylic plastic sheet और सेलुलोइड। और ये किस तरीके का होना चाहिए आपका, ट्रांसपेरेंट।
ठीक, क्योंकि ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि आपके जो सेट स्क्वायर हो, चाहे बच्चों आपके आ, क्या प्रोटेक्टर हो, चाहे आपका स्केल हो, उसमें जो प्लास्टिक यूज होता है, मैं यहाँ पर सेट स्क्वायर लिखा हुआ है, इसके अलावा अगर यहाँ पर प्रोटेक्टर अगर आपसे पूछा जाए बच्चों कि प्लास्टिक का जो प्रोटेक्टर होता है वो किस किस सीट का बना होता है या किस प्लास्टिक का बना होता है, तो आपको पता। स्केल भी क्यों, वो कैसा होता है बच्चों आपका ट्रांसपेरेंट होता है। कैसे होता है आपका? ट्रांसपेरेंट होता है। अच्छा, एक क्वेश्चन इसमें पूछा जाता है, क्या पूछा जाता है कि आपका मिनिमम मतलब कितने आ, आपके कितने मल्टी में कितने डिग्री मल्टीपल में जो आपके जो कोण है वो सेट स्क्वायर के माध्यम से जो है आप बना सकते हो, सेट स्क्वायर के माध्यम से। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, बहुत ज्यादा पूछा जाता है, तो हमेशा ध्यान देखना पंद्रह डिग्री के गुणांक में कोण बनाए जा सकते हैं। मैं यहाँ पर लिख देता हूं, यहाँ पर लिख देता हूं सेट स्क्वायर के माध्यम से पंद्रह डिग्री के मल्टीपल गुणांक में कोण पंद्रह, पंद्रह दूना तीस, फिर फोर्टी फाइव, साठ, फिर उसके साथ पंद्रह और दो, मतलब पंद्रह पंद्रह ऐड करके जो है हम कितने भी आपके पंद्रह के मल्टीपल, पंद्रह के मल्टीपल एन इंटू फिफ्टीन, one two three four five, जितने डिग्री भी आपका निकला उतने ज्यादा जो कोण है हम इन दो सेट स्क्वायर के माध्यम से जो है वो बना सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, बहुत ज्यादा पूछा जा सकता है। सेट स्क्वायर के माध्यम से पंद्रह डिग्री के गुणांक में कोण बनाए जा सकते हैं, या इसको एक अलग चीज अलग तरीके से भी पूछा जा सकता है, minimum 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 angle we can make using set square is fifteen degree. Minimum angle, सबसे छोटा कोण जो सेट स्क्वायर के माध्यम से, सेट स्क्वायर का यहां पर एक चीज आप ध्यान रखेंगे बच्चों, बिना चांदे का यूज करे हुए, बिना प्रोटेक्टर का यूज करे हुए हम कम से कम पंद्रह डिग्री का कोण जो है वो बना सकते हैं। क्लियर हो गया? क्लियर हो गया बच्चों?
आगे बढ़ रहे हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और आगे हम एक चीज हम देखते हैं बच्चों आपका मिनी ड्राफ्टर, मिनी ड्राफ्टर। और आजकल जो है यही ज्यादा प्रचलन में है, मिनी ड्राफ्टर बहुत ज्यादा यूज में, बहुत ज्यादा प्रचलन में है ड्राफ्टर, क्योंकि बच्चों ये कॉम्बिनेशन है तो सभी के सारे की सारी चीजों का एक साथ काम कर दे सकता है। कि मैं कह सकता हूं कि इसमें जो है T square, set square, scale, T square, set square, protractor and scale के सारे गुण। मिनी ड्राफ्टर को, मिनी ड्राफ्टर को बच्चों ड्राफ्टर मशीन भी कहते हैं। इसे लिख देता हूं इसे, कभी कभी क्वेश्चन पूछा जाता है, कभी कभी क्वेश्चन पूछा जाता है, इसे ड्राफ्टिंग मशीन भी कहते हैं, ड्राफ्टर, ड्राफ्टिंग मशीन, ड्राफ्टिंग मशीन भी कहते हैं। इसमें T square, set square, head, protractor, scale के सारे गुण होते हैं। या फिर मैं इसको ये कहूं, या फिर मैं इसको ये कहूं कि मिनी ड्राफ्टर में mini drafter is combination of, mini drafter is combination of, combination of किन किन चीज का, combination of T square plus set square plus protractor plus scale. ये सारी की सारी चीजें जो है बच्चों, ये सारी की सारी चीजें, सारे की सारी चीजें, टी स्क्वायर का काम भी हो जाता है, सेट स्क्वायर का काम भी हो जाता है, प्रोटेक्टर का काम भी हो जाता है, स्केल का काम भी हो जाता है, एक सिंगल, एक सिंगल इंस्ट्रूमेंट से। उसको हमने नाम दे दिया क्या, मिनी ड्राफ्टर, इसे ड्राफ्टिंग मशीन भी कहते हैं।
मैं वो क्वेश्चन आपको बता रहा हूं जो चीजें आपसे पूछी जाती हैं शॉर्ट में, जो चीजें आपसे पूछी जाती है और अक्सर आपको मैं जो है एक लाइन में आपको आंसर देने होते हैं। क्लियर हो गया। आगे हम बढ़ते हैं और आगे हम एक चीज आपने पढ़ा होगा बच्चों, स्केल। और स्केल की अगर मैं बात करूं तो इसमें एक क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है स्केल कि स्केल जो है तीन टाइप की स्केल हम यूज करते हैं। एक स्केल करते हैं बच्चों हम full size scale, full size scale. एक यूज करते हैं हम कौन सा, एक दूसरा यूज करते हैं हम रिड्यूसिंग स्केल, इससे भी बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और एक होता है बच्चों इनलार्जिंग स्केल, एक होता है इनलार्जिंग स्केल। बहुत ज्यादा क्वेश्चन इससे पूछे जाते हैं। ठीक, तो full size scales, full size scales और रिड्यूसिंग स्केल और इनलार्जिंग स्केल क्या होता है बच्चों? तो फुल साइज स्केल जो होता है इसमें जो रेशियो होता है वन इज टू वन। अब ये होता क्या है, तो हमेशा ध्यान देखना, पहले वाला जो है होता है बच्चों, पहले वाला जो होता है वो क्या है, डायमेंशन ऑन ड्राइंग। ये क्या है आपकी डायमेंशन ऑन ड्राइंग, और ये है आपका एक्चुअल डायमेंशन। ये क्या है आपका एक्चुअल डायमेंशन। इन दोनों का रेशियो, ये क्या है एक्चुअल, ये क्या है बच्चों actual dimension, actual dimension, dimension on drawing. Drawing में हमने क्या डायमेंशन ली और एक्चुअल डायमेंशन उसकी क्या है, इन दोनों के रेशियो। अगर इन दोनों का रेशियो जो है वन इज टू वन है तो हमने इसको क्या बोल दिया बच्चों, इसको हमने बोल दिया वन इज टू वन। अब एक होता है बच्चों रिड्यूसिंग स्केल, कैसे, जैसे वन इज टू ये, यहां पर कुछ भी हो सकता है, आपने जहां पर मैंने एक्स लिखा है यहां पर आपका कुछ भी हो सकता है। रिड्यूसिंग स्केल, और रिड्यूसिंग स्केल कहां पर यूज किए जाते हैं बच्चों, आप घरों के नक्शे बनाते हैं, घरों के नक्शे बनाते हैं, घरों के नक्शे में आपने देखा होगा घर तो बहुत बड़ा होता है, वो डायमेंशन जो है वो ड्राइंग शीट में बनाना जो है वो पॉसिबल, छोटी सी ड्राइंग शीट में बनाना पॉसिबल नहीं है, उसके लिए बहुत बड़ी ड्राइंग शीट होनी चाहिए। तो अगर इतनी बड़ी ड्राइंग शीट का यूज होगा तो फिर फायदा ही क्या। छोटी ड्राइंग शीट होती है हमारी, उस सीट पे अगर हमने घर का नक्शा बनाना है बच्चों तो वहां पर जो स्केल हम यूज करेंगे वो कौन सा यूज करते हैं, कौन सा यूज करेंगे, ऑब्वियस सी बात है रिड्यूसिंग स्केल, क्योंकि एक्चुअल में जो साइज है वो ज्यादा है लेकिन ड्राइंग में हम उसको कम करके दिखाना है, इसको क्या बोलेंगे, रिड्यूसिंग। इनलार्जिंग स्केल मतलब छोटी चीज है, बहुत छोटा कोई पुर्जा है, जैसे आपने देखा होगा बहुत सारे घड़ियों के छोटे छोटे पार्ट हैं, बहुत छोटे पुर्जे हैं, या फिर बहुत कोई प्रिसाइज इंस्ट्रूमेंट है उसके बहुत छोटा छोटा कोई पुर्जा है, उसको आपने <laughs> बड़ी ज्योमेट्री में दिखाना है, तो उसको क्या करेंगे आप, छोटी डायमेंशन को हम बड़ा करके दिखाएंगे, उसको बोल देंगे बच्चों हम क्या, इनलार्जिंग स्केल। तो वो क्या हो जाएगा आपका, वो क्या कैसा हो जाएगा, वो हो जाएगा बच्चों आपका कैसा, यहां पर क्या है, एक सेंटीमीटर अगर ड्राइंग की, अगर एक्चुअल डायमेंशन एक सेंटीमीटर तो है, तो ड्राइंग में भी हमने एक सेंटीमीटर लिखी। यहां पर हमने एक सेंटीमीटर ड्राइंग में लिखी बच्चों, तो आपका सपोज रिड्यूसिंग स्केल में क्या हो जाएगा बच्चों आपका, रिड्यूसिंग स्केल में आपका क्या हो जाएगा, सपोज मैंने यहां पर क्या किया, यहां पर मैंने दो लिख दिया, यहां पर दो लिख दिया, तो डायमेंशन ऑन जो ड्राइंग होगी वो क्या है, डायमेंशन, एक्चुअल डायमेंशन क्या है, दो है, यहां पर एक से ज्यादा होगा बच्चों, एक से ज्यादा, एक से ज्यादा। अब यहां पर मैंने दो लिख दिया तो एक्चुअल डायमेंशन दो थी, लेकिन मैंने ड्राइंग में क्या लिखी, एक लिखी, तो रिड्यूस करी या नहीं करी? ये दूसरा वाला क्या शो कर रहा है, एक्चुअल डायमेंशन। अब एक्चुअल डायमेंशन अगर मैंने यहां पर दो लिख दी, एक से ज्यादा लिख दी ना, दो लिख दी और डायमेंशन ऑन ड्राइंग एक है, तो स्केल रिड्यूस हो रहा है, मैंने ड्राइंग में कम करके लिखा तो इसलिए तो मैंने उसको रिड्यूसिंग स्केल कहा। यहां पर मैंने क्या लिख दिया बच्चों, यहां पर लिख दिया मैंने आपका, यहां पर दुगुना कर दिया, यहां पर, यहां पर दो लिख दिया, यहां पर मैंने दो लिख दिया। अब, अब एक्चुअल डायमेंशन तो है एक, एक्चुअल डायमेंशन एक सेंटीमीटर है और यहां पर लिख दिया आपने दो सेंटीमीटर, तो डायमेंशन ऑन ड्राइंग दो सेंटीमीटर, मतलब एक्चुअल साइज उसका एक सेंटीमीटर है, लेकिन ड्राइंग शीट में आपने क्या लिखा उसको, ड्राइंग शीट में क्या लिखा आपने, दो सेंटीमीटर, तो हो गया इनलार्ज स्केल, इनलार्ज स्केल। तो यही चीज है बच्चों, और यहीं पर जो है आपको जो है यही है, कुछ इसके स्टैंडर्ड्स होते हैं बच्चों, इसके कुछ स्टैंडर्ड्स होते हैं। जैसे आपका अगर मैं बात करूं रिड्यूसिंग स्केल की बच्चों, तो one is to two, one is to two, one is to five, one is to ten, one is to twenty, one is to twenty five, ठीक, one is to fifty, one is to hundred, one is to two hundred. ये सारे के सारे जो स्केल्स बच्चों ये क्या होंगे आपके, ये किस क्या होंगे आपके, रिड्यूसिंग स्केल होंगे। ये सारे के सारे क्या होंगे आपके, रिड्यूसिंग स्केल होंगे। फिर हो गया।
और इनलार्जिंग स्केल क्या होगा? Suppose for example two is to one, ten is to one या फिर फाइव इज टू टू, ये भी फाइव इज टू टू, ये भी क्या है? इनलार्जिंग स्केल। मतलब एक्चुअल डायमेंशन दो है और डायमेंशन ऑन ड्राइंग पांच है। इसको यहां से समझना है बच्चों। दूसरा वाला क्या है? एक्चुअल डायमेंशन, पहला वाला क्या है? डायमेंशन ऑन ड्राइंग। क्लियर हो गया? तो ये कुछ स्टैंडर्ड डायमेंशन है आपकी रिड्यूसिंग स्केल की और इनलार्जिंग स्केल की। क्लियर हो गया? क्लियर हो गया? अब एक चीज और देख लीजिए, बस एक चीज और देख लीजिए बच्चों, फुल साइज स्केल के लिए आरएफ, फुल साइज स्केल के लिए आरएफ जो होता है वो कितना होता है? वन। इसके लिए फुल साइज स्केल के लिए, ठीक। और रिड्यूसिंग स्केल के लिए आरएफ जो होता है वो कितना होता है? रिड्यूसिंग स्केल के लिए आरएफ कितना होता है आपका? लेस देन वन। और इनलार्जिंग स्केल के लिए आरएफ कितना होता है बच्चों? ग्रेटर देन वन। ये इंपॉर्टेंट चीज है और ये आप याद करोगे। क्लियर हो गया? आरएफ आप सभी को पता होगा बच्चों, आरएफ आप सभी को पता होगा क्या होता है आरएफ। अगर आपने स्केल पढ़ा होगा तो क्या होता है आरएफ? आरएफ को हम क्या बोलते हैं? आरएफ क्या होता है? रिप्रेजेंटेटिव फैक्टर। रिप्रेजेंटेटिव फैक्टर क्या होता है? रिप्रेजेंटेटिव फैक्टर। और ये क्या होता है? रिप्रेजेंटेटिव फैक्टर क्या होता है? अनुपात किसका होता है? Dimension, dimension on drawing upon actual dimension. मतलब ड्राइंग पे क्या क्या डायमेंशन आपने लिखी और उसकी एक्चुअल डायमेंशन क्या हो, उसके अनुपात को हम क्या कहते हैं? रिप्रेजेंटेटिव फैक्टर, मतलब आरएफ। क्लियर हो गया बच्चों? ठीक, तो यहां पर लिख देता हूं मैं आरएफ इसके लिए क्या होगा? ग्रेटर देन वन। और यही छोटे छोटे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, यही छोटे छोटे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्लियर हो गया? किसी कोई डाउट? ठीक है बच्चों, और इसी तरीके के छोटे छोटे टॉपिक्स बच्चों, इसी तरीके से छोटे छोटे टॉपिक्स और बहुत जो हमारे काम के टॉपिक्स हैं बच्चों, ये हम डेली जो है इस ड्राइंग, engineering drawing वाले सेशन जो शाम को हम लेंगे, इसमें छोटी छोटी चीज़ें डिस्कस करेंगे, इसके एमसीक्यू भी डिस्कस करेंगे कि कौन से बच्चों छोटे छोटे क्वेश्चन जो है इसमें पूछे जाते हैं, तो अच्छे तरीके से हम इसको कवर करेंगे। ओके बच्चों, आज के लिए इतना ही, कल मिलते हैं इसी टाइम पे बच्चों। और बच्चों एक इन्फॉर्मेशन आपके लिए बच्चों, अगर आप डेडिकेटेड हमारी जो है फिटर और वेल्डर का जो है वो डेडिकेटेड कोर्स जो है वो लॉन्च हो चुके हैं, लॉन्च हो चुके हैं और ऐप में इनकी जो है रेगुलर क्लासेस चलती है। अगर इसी तरीके के लेक्चर बच्चों आप बहुत अच्छी तरीके से और अधिक जानकारी के साथ और अधिक कंटेंट के साथ, एक फिल्टर्ड कंटेंट के साथ अगर आप पढ़ना चाहते हो तो आप make it easy app के माध्यम से बच्चों हमारे जो कोर्सेज हैं वो आप ले सकते हो बच्चों, परचेज कर सकते हो। हमारी टेस्ट सीरीज, हमारे कोर्स जो हैं वो आप आप ऐप के माध्यम से जो है वो परचेज कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, आज के लिए इतना ही, कल मिलेंगे इसी टाइम के साथ। Okay, thank you.